नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक भर्ती वर्ग तीन के सभी भविष्य के शिक्षकों का एक बार पुनः राम सर यूट्यूब चैनल में। मैं राम सर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद है आप सभी वर्ग तीन की तैयारी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे और बढ़िया आपका एक समय शेड्यूल अब बन चुका होगा, एक आदत आपको हो चुकी होगी कि मुझे लगभग पाँच छः घंटे डेली की पढ़ाई करना है, आधे समय में मुझे विषयवार अध्ययन करना है और आधे समय में मुझे उनकी शिक्षण विधियों को पढ़ना है, मैथ को समय देना है और हर सप्ताह में एक बार आपको प्रैक्टिस सेट ज़रूर लगाना है या फिर दो बार लगा सकते हैं, बहुत बेहतर होगा आप सभी के लिए। कई नए साथी अब इस कड़ी में जुड़ चुके हैं। अभी तक छः लाख बच्चे थे, अब लगभग सात लाख तक की संख्या अभी फ़िलहाल में अपडेट की है एम पी पी बी ने और फिलहाल सात लाख बच्चों तक के फॉर्म भर जा चुके हैं। पदों की संख्या को लेकर के मैं अब थोड़ी देर बाद आपसे विश्लेषण करूंगा। अभी फ़िलहाल एक महत्वपूर्ण जानकारी जो आप सभी के बीच निकल के आ रही है, कई बच्चों ने एक चीज़ सामने आई है, आवेदन पत्र जो आप लोग अभी तक कर रहे थे, जिसमें आपने देखा होगा आरंभ तिथि थी आपको चौदह दिसंबर तक और उसके बाद अंतिम तिथि थी अब एक जनवरी। सबसे मेन चीज़ यही है, आप लोगों को जो आवेदन करने की तिथि थी उसको लेकर के अपडेट आया हुआ है। सबसे पहले तो आप ये देखिए, फिर हम ये भी डिस्कस करेंगे कि एग्ज़ाम होने की कितनी कितनी संभावना यहाँ पर बनती है। आप देखेंगे प्राइमरी टीचर पात्रता परीक्षा फॉर्म भरने की डेट बढ़ी। Madhya Pradesh preparation examination board ने स्कूल शिक्षा विभाग के प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन के लिए फॉर्म भरने की अंतिम तारीख चार दिन बढ़ा दी है। नए अभ्यर्थी अब एक जनवरी तक फॉर्म भर सकेंगे। पीईबी ने परीक्षा की तिथि में संशोधन आदेश मंगलवार को जारी कर दिए हैं। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि अट्ठाईस दिसंबर थी, जो कि पीईबी ने एक जनवरी तक बढ़ा दिया है। ठीक है, पीईबी के अनुसार पहले जनवरी फरवरी दो हज़ार बीस में इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे गए हैं। परीक्षा मार्च दो हज़ार बाईस में प्रस्तावित है। मध्य प्रदेश शासन जनजातीय विभाग के अनुसार विभाग में रिक्त प्राथमिक शिक्षक के पदों के लिए परीक्षा होनी है। प्राथमिक शिक्षक परीक्षा दो हज़ार बीस के अनुक्रम में केवल नए अभ्यर्थी ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर भर रहे हैं। तो ये चीज़ आपको मैं बता चुका हूँ कि आप लोगों को यहाँ देखने के लिए मिलेगा कि जो आप लोगों के फॉर्म है कि वो तारीख जो है वो एक जनवरी यहाँ पर कर दी गई है। थोड़ा जूम करके देख लीजिएगा आप लोग। और आप में से जो साथी संशोधन कराना चाहते हैं उसके लिए भी तारीख शायद दो जनवरी है, है ना, देख लो। भुगतान के पश्चात संतुलन कराने की तारीख जो है वो आपको मिलेगी दो जनवरी में। ये चीज़ एक सामान्य अपडेट था जो कि मुझे आपके बीच में देना था। इसके बाद एक जानकारी और आप सभी के लिए, जो भी साथीगण अभी भी चाहते हैं कि नोट्स से आपको अध्ययन करना है, समय अपने पास पर्याप्त दो से ढाई महीने का समय है आपके, देखा जाए जनवरी से दो महीने तक का, और सही समय में तैयारी सही तरीके से हो, इसके लिए मेरे द्वारा 2021 में ही अपडेटेड नोट्स तैयार किए गए हैं। नीचे नंबर आपको शो हो रहा होगा। पाँच बुक लिस्ट रहेंगी विषयवार, एक अलग से मैंने पाँच प्रैक्टिस सेट के साथ आपको दी है। जहाँ का आपका एड्रेस है वहाँ मेरे द्वारा इसमें आपको डिलीवरी दे दी जाएगी। आसान शुल्क है, नए जनवरी में नए सिरे से बहुत कम फीस रखी गई है। एक बार आप पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, तो मैसेज करें, कॉल ना करें। अब उठता है सबसे बड़ा प्रश्न ये कि सर इस परीक्षा कार्यक्रम में देखा जाए, <clears throat> आगे देखेंगे, इस परीक्षा कार्यक्रम में यदि आप देखेंगे तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती दिख रही है पाँच मार्च से। हमारे बीच में कुछ ऐसे शिक्षक हैं जो कि यूट्यूब की कम्युनिटी में जुड़े हुए हैं, वो आए दिन या हफ्ते भर में दो से तीन वीडियो ऐसे बनाते हैं जो कभी पढ़ाते नहीं हैं, बस उनका काम सिर्फ इतना है कि एनालिसिस करना है चीज़ों को लेकर के। और देखो, मैं आप लोगों से हमेशा कहता आ रहा हूँ कि आपका काम सिर्फ पढ़ना है, और जब तक हमारी पीईबी एग्ज़ाम डेट शेड्यूल बना चुकी है, ठीक है, तो ये एक प्रश्न खड़ा हुआ कई लोगों के बीच में कि सर चुनाव हो रहे हैं तो चुनाव रद्द हो चुके हैं, कोविड नाइन्टीन की नई वेव जो आ रही है उसमें भी बढ़ोतरी हो रही है, तो सर इन परिस्थितियों को देखते हुए क्या वर्ग तीन का एग्ज़ाम मार्च में हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? कहीं ना कहीं आज जो बच्चे पढ़ रहे हैं मेरे चैनल से, जो डेली लाइव क्लासेस देख रहे हैं, ये वो बच्चे हैं जो 2021 की जनवरी अभी दिसंबर में जिनने फॉर्म भरे हैं, ये बिल्कुल नए बच्चे हैं। और जो 2020 के बच्चे हैं जो 2020 में फॉर्म भर चुके थे साढ़े छः छः लाख, उनको अभी बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है पढ़ाई करने में। ये सिर्फ नए स्टूडेंट हैं जो कि अभी पढ़ाई कर रहे हैं, और कुछ ही बच्चे हैं जो 2020 के फॉर्म भर रहे हैं। तो यहाँ क्या हो रहा है कि आप लोग दिन भर में कई ऐसे वीडियो देखते हो यूट्यूब पर, कई वीडियो बनते हैं जिसमें ये कहा जाता है कि कोविड नाइन्टीन आ चुका है, वर्ग तीन की एग्ज़ाम नहीं होनी है। दूसरी बात, कोरोना के कारण नहीं होगी। तीसरी बात, चुनाव भी है, इसकी वजह से नहीं होगी। तो ये काम आज का आपका भी चल रहा है। तो इनके बीच में तैयारी को लेकर के क्या हो क्या ना हो, सबसे पहली बात देखिए कितनी संभावनाएं बनती हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं तो आज की एक खबर आई है जो कि मैं आपको बता दूं, और आपसे पहले एक एग्ज़ाम होनी है मध्य प्रदेश में, सबसे बड़ी एग्ज़ाम है, आपसे दो गुनी बड़े साथी इसमें शामिल होने हैं, जो कि है आपकी मध्य प्रदेश आरक्षक भर्ती, जो कि जनवरी 2022 में आयोजित होना है। ध्यान रखिए। अब यहाँ खबर आई है, आपको नीचे देखने को मिलेगी, <clears throat> आठ जनवरी से है आरक्षक की बड़ी परीक्षा, प्रवेश पत्र अभी नहीं हुए हैं अपलोड। ध्यान रखिए इस खबर के बारे में। खबर क्या है पूरी दैनिक भास्कर में आपको नीचे मिल जाएगी, आप चाहें तो इसका अवलोकन कर सकते हैं। क्या कहा गया है इसमें, करीब चार साल से अटकी पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा तय शेड्यूल के मुताबिक होगी। अब तक परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी नहीं हुए हैं। इस परीक्षा में करीब 11 लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। यह परीक्षा 8 जनवरी से होना है। आरक्षक भर्ती परीक्षा लंबे समय से अटकी होने की वजह से ढाई लाख से ज़्यादा उम्मीदवार या अभ्यर्थी ओवरेज हो गए हैं। इस वजह से इस परीक्षा में एक बार से एक बार के लिए आयु सीमा तैंतीस से बढ़ाकर सैंतीस साल करने की मांग की जा रही है। हालांकि आयु सीमा नहीं बढ़ाई जा रही है। पीईबी के अधिकारियों के मुताबिक, ध्यान रखिए, अधिकारियों के मुताबिक प्रवेश पत्र एक जनवरी के आसपास अपलोड हो जाएंगे। अभ्यर्थी वेबसाइट से इसे अपलोड कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अधिकारियों के मुताबिक इस परीक्षा में लगभग लाखों छात्र शामिल हो रहे हैं। इस वजह से करीब 20 दिन में यह परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा केंद्रों पर नकल प्रकरण रोकने के लिए भी विशेष प्रकार के इंतजाम किए गए हैं। केंद्रों पर जेमर व सत्यापन की अन्य व्यवस्था यहाँ पर की गई है। सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि आप लोगों के लिए भी कहीं ना कहीं सार्थक सिद्ध होगी, जो लोग उन साथियों के साथ जुड़े हैं, उन साथियों का समर्थन करते हैं, जो लोग आपके इस बात पे अडिग हैं कि एग्ज़ाम नहीं होनी है और कहते हैं कि पढ़ाई करो आप, तो ये दो दो ही व्यवहारी होता है। दो ही व्यवहारी का मतलब ये है कहीं ना कहीं कि आप उनके लिए सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह तो ये, क्योंकि आप में से सत्तर अस्सी परसेंट साथी ऐसे होंगे जो एग्ज़ाम बेस पढ़ाई कर रहे हैं। आपने अपने इतिहास में या आने वाले दस पाँच साल में आपने पढ़ाई नहीं की है, क्योंकि एग्ज़ाम ही नहीं हुए आपके वर्ग तीन के। बीएड डीएड और कॉलेज की पढ़ाई कोई करता नहीं है। पहली बार आप किसी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इस कंपटीशन एग्ज़ाम में चाहिए है कि आप रेगुलर पढ़ाई करें। आप इस बेस पे ना पढ़ें कि एग्ज़ाम होगी तो पढ़ाई होगी, एग्ज़ाम नहीं है तो पढ़ाई नहीं। यदि आप इस बेस पे पढ़ते हैं तो समझ लीजिए आप सिलेक्शन से बाहर हो जाएंगे। यदि आप इस बेस पे पढ़ते हैं कि यार हमें एग्ज़ाम निकालना है तो आपको डेली पढ़ना पड़ेगा, और डेली ऐसा पढ़ना है जैसे एग्ज़ाम आपका आने वाले सात आठ दिन में है, तो आप उस कड़ी में जुड़े हैं। और यदि आप दूसरों को सुनकर उनको तारीफ देकर कि sir you are the best motivational life time दुनिया भर की चीज़ें, तो आप ये सोच रहे हैं कि वो व्यक्ति आपको ये गाइड कर रहा है कि आप पढ़ो लेकिन एग्ज़ाम नहीं होनी है, तो क्यों आप इस बेस पे क्यों अपने आप को ढाल रहे हैं? एक सामने बयान था, तारीख आगे नहीं बढ़ेगी, ऐसा पीईबी के चेयरमैन आरसीपी केसरी जी ने बताया है कि पुलिस आरक्षक परीक्षा तय समय पर आयोजित की जाएगी, तारीख आगे नहीं बढ़ेगी, प्रवेश पत्र भी जल्द अपलोड कर दिए जाएंगे। यहाँ पर भी इन्होंने कहा है कि जनवरी तक, ध्यान रखिए, जनवरी तक आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तो अब ये मान के चलिए कि यदि मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती होती है तो आप लोगों की जो है वर्ग तीन की परीक्षा यहाँ पर होगी, ये बिल्कुल निश्चित है। आप लोगों को तैयारी में लगे रहना है क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है, याद रखना। अब रही सबसे महत्वपूर्ण बात जो दूसरे राज्यों के साथियों को सता रही है, मध्य प्रदेश के साथियों को सता रही है।
हाँ बिल्कुल अखिलेश जी, मैं यही आप लोगों से सभी से कहता हूँ कि आप लोग नियमित बेस पे पढ़ाई करें। आप डेली दिनचर्या अपने हिसाब से बनाएं कि मुझे सात आठ घंटे पढ़ना ही पढ़ना है। किसी भी प्रकार से आप सुबह का जो समय है आपके मॉर्निंग समय, यदि आप छः बजे उठते हैं तो छः से लेकर दस बजे तक का समय बना लें कि इसमें मुझे सुबह एक घंटे पढ़ना है पर्यावरण, पर्यावरण के बाद मुझे हिंदी पढ़ना है, हिंदी के बाद मुझे पढ़ना है संस्कृत, जो भी विषय है। इसके जस्ट अपोजिट शाम को आप बना लीजिए कि इस समय मुझे इसकी पेडागोजी पढ़ना है, गणित की पेडागोजी, हिंदी पेडागोजी। तो आप लोगों को नहीं नहीं तो छः घंटे बुक से पढ़ाई करना है, चाहे नोट से पढ़िए आप, मेरे जिन्होंने बुलाए हैं और जिनके पास बुक लिस्ट है, जिन्होंने बुक से पढ़ाई की है। और उसके अलावा जब भी आप खाना बनाते हैं, जब भी आप ऐसे समय में कहीं खेत जा रहे हैं, स्कूल में बैठे हैं, तो मोबाइल से आपको एमसीक्यूज लगाना है, आपको मोबाइल से पीडीएफ में पढ़ना है, आपको मोबाइल से यूट्यूब पे पढ़ना है। उस समय का यूज करना है आपको पढ़ने के लिए, और यहाँ आपको किताबों से पढ़ना ही पढ़ना है। तो याद रखिएगा, यदि जनवरी में वर्ग तीन एमपी पुलिस के एडमिट कार्ड आ रहे हैं तो आप लोगों की भी परीक्षा निश्चिंत है कि मार्च में होगी, ठीक है, बिल्कुल है, क्योंकि ये एग्ज़ाम पीईबी कंडक्ट करा रहा है, तो उम्मीद आप लोगों के लिए भी है। इसलिए आज संभल जाइए। आप यदि ऐसे लोगों की बातों में आ रहे हैं जो एग्ज़ाम ना कराने के पक्ष में है, तो आपको कहीं ना कहीं वो भविष्य के साथ आपकी खिलवाड़ कर रहे हैं। तो इस बात से बिल्कुल मत देखो, किसी भी प्रकार से अपने आप को नकारात्मकता में मत ले जाओ, सकारात्मक रहो कि पढ़ाई करना है, सिलेक्शन के लिए एग्ज़ाम होगी और बिल्कुल होगी। इस तरीके से रहेंगे तो आप सकारात्मक रहेंगे। वास्तविकता के पीछे मत जाओ कि कौन क्या कहना चाहता है, क्या हो रही है। सिर्फ टारगेट रखो कि पढ़ाई करना है, एग्ज़ाम होगी। यदि ये मन कहता है कि सकारात्मकता है तो पढ़ाई होती है। यदि इस मन में दिमाग में ये चीज़ सेट हो गई कि एग्ज़ाम नहीं होनी है, तो आप पढ़ाई करके कितना भी आप पढ़ाई करने बैठ जाओ, आपका मन नहीं लगेगा। तो ये एग्ज़ाम होना है, बिल्कुल तय है, अधिकारी भी कर चुके हैं, तो आप लोगों को तैयारी करना है और एग्ज़ाम डेट आपकी अभी भी मार्च में है, है ना। इसके अलावा काफ़ी साथीगण, देखो तैयारी कैसे करना है इसको लेकर के मैं आप सभी के बीच बहुत जल्दी आ जाऊंगा और बहुत जल्द ही आप सभी के बीच इसको लेकर के चर्चा करूंगा कि कैसे हम कम समय में तैयारी करें, क्योंकि इस कड़ी में नए ऐसे साथीगण जुड़ चुके हैं जिनको ज़्यादा अनुभव नहीं है वर्ग तीन का, अभी-अभी उनकी तैयारियां शुरू की गई हैं। तो बिल्कुल जी विक्रम जी, बस उसी को लेकर के मैं आपके सामने चर्चा करना चाहता हूं। तो ये आपके साथ एक टारगेट जुड़ चुका है कि लगभग आपको छः सात घंटे के शेड्यूल के साथ तैयारी करना है, बेस्ट करना है, टेस्ट सीरीज लगा के रखना है, जहाँ से भी लगाइए। अपनी एप्लीकेशन पे भी आपको 150 टेस्ट सीरीज हैं, 150 रुपये में करीबन करीबन 20-25 टेस्ट सीरीज दी जाएंगी पूरे एफ एल टी वाइज। आप वहाँ से लगाइए, मेरे खुद द्वारा मैंने स्वयं तैयार की है, जहाँ से भी लगाइए, पर वीक में दो बार टेस्ट लगाइए या एक बार लगाइए, पूरा ढाई घंटे का समय निकाल के कि मेरे नंबर कितने आ रहे हैं, कहाँ कमी हो रही है, ज़रूर लगाइए। बाद में पछताएंगे कि टेस्ट सीरीज आपने कहीं से नहीं लगाई, चाहे आप बुक लिस्ट से लगाइए या मेरे नोट्स में आपको दी है उससे, या किसी किताब में टेस्ट सीरीज दी गई है या प्रैक्टिस सेट, पर टेस्ट ज़रूर लगाइए।
और इसके अलावा मैं आप सभी से यही कहूँगा कि पोस्टों को लेकर के जनवरी में हम प्रयास करेंगे। एक छोटा सा वीडियो मैं आपके सामने अभी प्रस्तुत करूँगा बारह बजे एक बजे के बाद, जो आपको दमोह आंदोलन वर्ग तीन की पदों को लेकर के एक प्रयास था वो आप देखिएगा। इसी तरीके का प्रयास हम जनवरी में करेंगे, आने वाली 2022 की जनवरी में वर्ग तीन के पदों को लेकर के। भोपाल में एक विशाल आंदोलन होगा कि लगभग दस हज़ार जो आपने 2018 में कहे थे डीपीआई के, वो हमें दस हज़ार चाहिए ही चाहिए हैं, लेकिन आप जो ट्राइबल की पोस्ट है उनको दस हज़ार निकालें, मतलब उतनी पोस्ट ट्राइबल में होनी चाहिए, उतनी ही पोस्ट आपके एम पी पी बी में होना चाहिए या फिर एम पी डी पी आई में होना चाहिए। तो लगभग यही उम्मीद है कि दस हज़ार जितना हमारे डीपीआई ने कहा था 2018 में, उसी बात को एग्री करते हुए दस हज़ार पोस्ट निकालेंगे और बाकी पोस्ट आपकी ट्राइबल निकालेगा। ठीक है, उम्मीद अच्छी है कि लगभग दस हज़ार तो रहेंगी। 2018 में जो भी हमारे पत्र आए थे, बीजेपी सरकार उस समय भी थी, वर्ग एक और वर्ग दो उस समय निकाली थी और आज भी बीजेपी सरकार है, तो दस हज़ार की उम्मीद में है हमारी एग्ज़ाम, इतने एक पद आएंगे, तो यही है। और हम एक बार घोषित कराने के लिए, देखो आने हैं वो भविष्य का प्रश्न है, पर आप उनको प्रदर्शित करें, डीपीआई की पोस्ट को अपलोड करें, आप बताएं कि हमने दस हज़ार पोस्ट निकाल दिए, पाँच हज़ार या दस हज़ार आपका ट्राइबल निकालेगा, तो दोनों की पोस्टों को निकलवाना है। ये उम्मीद है कि दस हज़ार आएंगे, पर उनको आप प्रदर्शित करें, उनको आप आदेश जारी कर दें कि हम इन दस हज़ार पदों पर भर्ती कर रहे हैं, तो हम संतुष्टि लेंगे। जनवरी में बहुत जल्दी प्रयास होगा हमारा इसको लेकर के। तो बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद मेरे सभी जो साथियों को जुड़ने के लिए। बहुत समय मिला था, एक लंबे समय के बाद आप सभी से लाइव रूबरू हो रहे हैं, तो धन्यवाद, आपने अपना समय दिया। बस तैयारी से जुड़े रहिए, तैयारी को नहीं छोड़ना है। बेस्ट ऑफ लक आप सभी के लिए। इसको लेकर के हम थोड़ी समय बाद चर्चा करेंगे आप सभी के लिए, वर्ग एक और वर्ग दो की ज्वाइनिंग को लेकर के, क्योंकि अब चुनाव की आचार संहिता लग चुकी है, तो ये मान के चलिएगा आप सभी लोग कि अब आपके पास में समय है, आपकी उम्मीद बन सकती है कि आपकी ज्वाइनिंग को लेकर के सरकार कुछ करे। बस ओबीसी वालों को लेकर के कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि ओबीसी आरक्षण एक ऐसा विषय है जो आपकी सुप्रीम कोर्ट तक अब पहुंच चुका है, तो वो आपका अकेला विषय नहीं बना है, अब पूरे मध्य प्रदेश का विषय बन चुका है ओबीसी आरक्षण। तो जो पंद्रह परसेंट सीटें रुकी हैं ओबीसी वालों की, उनको तो वेट करना पड़ेगा, लेकिन हाँ, अब बीच का रास्ता निकल गया है डीपीआई के पास वेटिंग क्लियर करने के लिए और जनजातीय विभाग के जो आदेश रुके हैं उनको जारी करने के लिए। तो है ना, इस पर हम चर्चा करेंगे थोड़ी देर बाद, आपसे एक लाइव रूबरू वीडियो बनाएंगे। ये वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन के लिए था स्पेशली। भूपेन जी बिल्कुल, चलिए धन्यवाद। और भूपेन जी एक साथ पचास कमेंट मत किया करिए, देखिए आप केवल उनकी कमेंट दिख रही है, तो आपको आगे से कमेंट करने का अवसर ही नहीं दिया जाए, ऐसा मत करिए, है ना, ऐसा मत करिए कि आपको आगे से आप हो सकता है कमेंट ही ना कर पाएँ वीडियोज़ में, तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए। चलिए धन्यवाद, शुक्रिया आप सभी को जुड़ने के लिए। यदि आप नोट्सों के लिए चाहते हैं तो एक बार मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं। Thank you so much जुड़ने के लिए, तैयारी करते रहिए आप सभी लोग। Best of luck, thank you so much.